नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है RN Kushwaha YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ धान के रोग पे। दोस्तों, धान की फसल में अगर रोग लग जाते हैं तो खड़ी फसल पूरी बर्बाद हो जाती है। और ये ऐसा रोग है धान के कि आपको पता भी नहीं चलते हैं जब लगते हैं। जब धान का प्रकोप ज़्यादा हो जाता है तब आपको पता चलता है कि मेरे धान में कोई रोग लगा हुआ है। और उससे बड़ी बात तो ये है कि आपको पहचान में नहीं आता है कि कौन सा रोग लगा हुआ है। और उस कंडीशन में हम जाते हैं मार्केट से दवा लेके आते हैं और दवा डालते हैं और रोग ख़त्म भी नहीं होता है और दवा मेरे पैसे जाते रहते हैं। इसमें क्या है कि आपका रोग जब पूरा ग्रसित कर लेता है खेत तो आपकी पैदावार भी कम आती है और उसके साथ साथ जो आपके पैसे हैं पॉकेट से वह भी निकलते चले जाते हैं। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ रोगों के ऊपर। आप इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और देखिएगा, क्योंकि अगर आप नहीं देखेंगे तो रोग के बारे में आप समझ नहीं पाएंगे। दोस्तों, बताने से पहले आप RN Kushwaha YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब के साथ साथ ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसे शेयर ज़रूर करिएगा। दोस्तों, मैं रोग की बात कर रहा हूँ। जो पहला रोग है जीवाणु जनित झुलसा, इसे बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट भी कहते हैं। इसकी जो पहचान है, पहचान से पहले ये लगता कैसे, जब आपका धान 20 से 25 दिन का हो जाता है तब इसका लक्षण आपको दिखाई देना शुरू होता है। और इसका लक्षण को आप पहचान कैसे करेंगे, जो पत्तियों के किनारे वाला जो ऊपरी सतह होता है, ऊपरी सतह का वो मटमैला हरापन लिए हुए पीला हो जाता है। और ये बाद में चल के देखेंगे तो पूरा तरीके से मटमैला होकर पीला हो जाएगा। और इस रोगग्रस्त जो पत्तियां हो जाती हैं तो उसमें क्या होगा कि जो पौधे का विकास है, विकास पूर्ण रूप से नहीं हो पाएगा। और पौधे का विकास नहीं होता तो उसमें कल्ले भी आप देखेंगे तो नहीं आएगा। इस रोग का ज़्यादा प्रकोप अगर हो जाएगा तो जो पौधे की पत्तियां सूख के गिरने लगती हैं। दोस्तों, इसका समाधान क्या है, समाधान पे मैं बात कर रहा हूँ। तो बात करने से पहले जो भी मैं आपको दवा रिक्रूटमेंट कर रहा हूँ या बताने जा रहा हूँ, तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपसे कह दूँ कि मेरा कोई केमिकल का उद्देश्य नहीं है कि मैं केमिकल को ही आपको बताऊं और केमिकल आप स्प्रे करें, लेकिन मैं आपको बता देता हूं ताकि आप परमानेंट तो नहीं लेकिन तुरंत के लिए आपकी फसल सुरक्षित हो जाए। और मैं बता रहा हूं आपको एक एकड़ के डोज के हिसाब से, क्योंकि देखिए सब्जी की खेती में अगर आप एक एकड़ में डोज बताता हूं तो उसमें जो पानी लगता है डेढ़ सौ लीटर, और ये धान में अगर वही एक एकड़ में आपको पानी लगाना है तो आपको लगेगा 200 लीटर। 200 लीटर में आप अच्छे तरीके से एक एकड़ खेत को आप स्प्रे कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो दवा जो दवा का नाम है 6 ग्राम स्टेप्टो प्लस 300 ग्राम आपको कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50 परसेंट डब्ल्यू जी, इन दोनों दवा को मिक्स करके स्प्रे आपको करना है। ये ध्यान रहे 6 ग्राम ये और 300 ग्राम ये ये आपको 200 लीटर पानी में स्प्रे करना है, क्योंकि धान में आपको चलने में परेशानी होती है, इसलिए पानी उसमें अधिक लगता है स्प्रे करने में। उसके बाद इसमें आप एक कंपनी का आता है प्रोडक्ट पावर प्लांट फंगिसाइड, इस प्रोडक्ट को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, इसको जो इस्तेमाल करना है ये एक लीटर में दो ग्राम फंगिसाइड पड़ता है। दूसरा जो रोग है उसका नाम है ब्लास्ट, झुलसा, धान का झुलसा। दोस्तों, जो ये झुलसा है पूरे भारत में बहुत तेज़ी से अपना पांव पसार चुका है, किसी भी फसल में बहुत तेज़ी से लगता है। धान का झुलसा में जो प्रकोप होता है, अगर आपके खेतों में लग गया तो पूरी फसल बर्बाद हो जाएगी। आपको बता दें कि जो ये लगता कैसे है, जब आपका धान 15 से 20 दिन रोपाई हो जाती है तब से ये इसका लक्षण आपको देखने को मिल जाएगा, और तब तक आपको मिलेगा जब तक कि धान पूरी तरीके से पक ना जाए, तब तक आपको इसका लक्षण ब्लास्ट का मिलता जाएगा। और इसका जो लक्षण है, इसका लक्षण आप देखेंगे कि जो पौधा होता है, पौधे के मुख्य पत्तियां, जो ऊपरी पत्तियां होती हैं, मुख्य पत्तियों पे पीला कलर के आंख के आकार के धब्बे बन जाते हैं, और बीच में देखेंगे राख के रंग के आकार का, और उसको किनारे देखेंगे तो भूरे रंग के होते हैं, और यही धब्बे बड़े होकर कत्थई सफ़ेद के धब्बे बना लेते हैं, जिससे पौधा झुलस जाता है। अब आपको बता दें कि इसका जो उपाय है, इसके उपाय में मैंने आपको बताया था पावर प्लांट फंगिसाइड पहले रोग में, इसमें भी आपको स्प्रे करना है पावर प्लांट फंगिसाइड। एक लीटर पानी में दो gram power plant fungicide spray होगा। और इसमें एक सप्ताह बाद दोबारा आपको एक प्रोडक्ट और है पावर प्लांट फंगोहिट, इसको आपको इस्तेमाल करना है। एक लीटर पानी में तीन एम एल प्रति फंगोहिट आपको डालना है। और केमिकल में आपको मैं बता दे रहा हूँ, उसको ला के स्प्रे कर सकते हैं। टोबैकोनोजाल 25.9 परसेंट ई आपको इस्तेमाल करना है। इस दवा को ला के इस्तेमाल कर लीजिए और जो ब्लास्ट आपका है कंट्रोल हो जाएगा। उसके बाद जो अगला रोग है धान की भूरी चित्ती रोग, इसे ब्राउन स्पॉट भी कहते हैं।
और ये भी रोग बहुत ही खतरनाक है और ये जो रोग है बीज जनित रोग है। इसीलिए दोस्तों मैं हर वीडियो में, धान की वीडियो में कहता हूँ कि जो आपको जो धान का जो सीड्स है, सीड्स को आप ट्रीटमेंट करके ही लगाइए। ट्रीटमेंट करके आप लगाएंगे तो जो ये जनित रोग है इससे कम से कम 90 से पंचानवे पर संभावना आपकी कम हो जाएगी। इसका आपको लक्षण मैं बता दे रहा हूँ, इसका लक्षण क्या है। इस रोग के जो लक्षण है, पत्तियों पर देखेंगे गोलाकार करके भूरे रंग के धब्बे बन जाते हैं और यह रोग फफूंद जनित है। पौधे की बढ़वार इससे कम हो जाती है, पौधे में इसमें कल्ले भी कम आते हैं और देखेंगे दाने भी प्रभावित बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और ये जो धब्बे हैं अधिकांश आप देखेंगे कि पूरे धब्बे पत्तियों पे भर जाते हैं और आपस में जब मिल जाते हैं तो मिल के बड़े धब्बे बना लेते हैं और जब बड़े धब्बे बन जाते हैं तो पत्तियां पूरी तरीके से सूखा सूख सूख जाती है या सु, सुखाने लगती है। जो धब्बे होते हैं वो सुखाने लगते हैं और उसमें क्या होगा, पत्तियां झड़ने लगती है और इसमें आपको पैदावार कम आता है। इसमें आपको करना क्या है, इसके लिए आप पावर प्लांट फंगिसाइड का स्प्रे करिए। ये जो फंगिसाइड है बहुत महत्वपूर्ण फंगिसाइड है। इसका जो रोल है कहीं न कहीं आपके जो धान में जितने भी रोग में बात कर रहा हूँ सारे रोगों में इसका रोल अहम है। तो आपको जो इसमें इस्तेमाल करना है, कार्बेंडाजिम 50% डब्ल्यू पी आपको इस्तेमाल करना है। 200 लीटर पानी में आपको 400 ग्राम दवा डालना है कार्बेंडाजिम। और इसमें आपको पावर प्लांट फंगिसाइड की मैं बात कर रहा था तो इसको भी आप स्प्रे कर सकते हैं एक लीटर पानी में दो ग्राम। और ये ध्यान रहे कि ये रोग का लक्षण अगर आप, आपके खेतों में दिख रहा है तो दोबारा आप 10 दिन बाद इसको आप स्प्रे करें। ये ध्यान रहे कि आप अपने खेत की देखभाल करते रहिए। उसके बाद जो अगला रोग है धान की शीत ब्लाइट। ये रोग बहुत खतरनाक है। ये रोग लगते हैं तने पे, तने को ही पूरा ये तोड़ देते हैं। और मेन जो शीत ब्लाइट है ये फफूंद जनित रोग है। और इसके लिए मैं एक बात आपको बता दूं कि शीत ब्लाइट आपके खेतों में संभावनाएं कम होगी ना आने की, अगर एक काम कर देंगे तो। शुरू में जब आप धान की रोपाई आप कर रहे हैं तो उस समय कोई अच्छी फफूंदीनाशक लेके मिट्टी में मिक्स करके या गोबर खाद मिक्स करके ज़मीन में ही डाल दीजिए। तो इससे क्या होगा कि जो ये शीत ब्लाइट है, शीत ब्लाइट आपके खेतों में नहीं आएगा। इसकी जो पहचान है शीत ब्लाइट की, ये वातावरण की अधिक आर्द्रता के कारण बहुत तेज़ी से फैलता है। और इसका जो प्रकोप आप देखेंगे कि तने पे होता है और तने पे सफ़ेद दुधिया की तरह पूरा जम जाएगा। और इस तरीके से तने क्या होता है कि सड़ने लगता है। और तड़न तने जब सड़ने लगता है तो उसमें क्या होता है कि कल्ले आपका पूर्ण तरीके से विकास नहीं करते हैं। और जब विकास नहीं करेंगे तो जानते हैं कि आपका जो पैदावार है बहुत कम आएगी।
इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको जो मैं केमिकल बता दे रहा हूँ, केमिकल आपको करना क्या है कि हेक्साकोनाजोल पाँच परसेंट ई आपको ढाई सौ एम एल ये दवा 200 लीटर में इस्तेमाल करना है। ये आपको ध्यान रहे कि ढाई सौ एम एल ये दवा है और 200 लीटर पानी में डालना है, कहीं डेढ़ सौ लीटर पानी में ना डालिएगा, नहीं तो डोज ज़्यादा हो जाएगा और ये साइड इफ़ेक्ट हो जाएगा। 200 लीटर पानी में इसको मिक्स करिएगा। और उसके बाद जो मैं फंगिसाइड की बात कर रहा था, पावर प्लांट फंगिसाइड, तो पावर प्लांट फंगिसाइड को न डाल के आप पावर प्लांट फंगो हीट का इस रोग में इस्तेमाल करिएगा। शीत ब्लाइट में एक लीटर पानी में तीन M L power plant fungo heat का इस्तेमाल करिएगा। ये दोनों दवाओं में से कोई भी दवा को इस्तेमाल कर सकते हैं, इस पर जो रिजल्ट है बहुत बेहतरीन मिलेगा। और शुरू में फफूंदीनाशक का भी इस्तेमाल जरूर करिएगा। उसके बाद जो अगला रोग है खैरा, धान का खैरा रोग। धान का खैरा रोग जानते हैं कि जिंक की कमी के कारण लगता है और इस रोग की जो पहचान होती है, पत्तियों पर पीले रंग के धब्बे बन जाते हैं और ये धब्बे बाद में जाके होता है क्या है कि पूरी तरीके से पत्तियों को सुखा देती है। और इसमें क्या है कि जिंक की कमी के कारण ये खैरा रोग लगता है और जिंक को पूर्ति करने के लिए आपको खेतों में जिंक की मात्रा डालना बहुत ज़रूरी है, या स्टार्टिंग में डालिए या धान की रोपाई करने के पंद्रह दिन दस दिन बाद डालिए, लेकिन डालिए ज़रूर जिंक। जिंक डालना क्या है, जैसे अब जिंक सल्फेट तैंतीस परसेंट एक आता है, इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको डोज कितना चाहिए, कम से कम छः से आठ के जी पर एकड़, छः से आठ के जी पर एकड़ आपको इस्तेमाल करना है। और उसके साथ यूरिया को मिक्स कर लीजिएगा। मिक्स करने के बाद खेतों में आप डाल दीजिएगा। दोस्तों जो अगला रोग है धान का हल्दी रोग, इसे लोग कणुआ रोग भी बोलते हैं। इसे आज के डेट में या इस समय आप कह सकते हैं पूर्वांचल में बहुत ज़्यादा फेमस है लेढ़ा रोग इसे कहते हैं, और इसे फाल्स स्मट भी कुछ जगहों पे कहा जाता है। तो और ये ऐसा रोग है कि अगर ये रोग आपके खेतों में लग गया तो ये ध्यान दीजिएगा, आपके खेतों में अगर ये रोग लग गया तो सबसे पहले क्या है कि पूरी धान की बालियों को आपको पूरा रोग ग्रसित कर देगा। और एक बात और है कि इस रोग से आप बचल बच जाएंगे तो कहीं न कहीं आपके धान पे ये असर डाल देता है। करता क्या है कि जो धान की जो बालियाँ होती है, धान की बालियों पे सबसे पहले आपको हरा सा पदार्थ दिखाई देगा और हरा सा पदार्थ दिखाई देने के बाद वो पदार्थ पीला हो जाएगा और पीला पदार्थ एक लेयर नुमा उसमें जमा रहेगा। उस बालियों को पकड़ के जब हिलाएंगे तो बहुत तेज़ से पाउडर नुमा वो उड़ता है और यह संक्रमण अन्य धान पे बहुत तेज़ी से फैलता है। जब अधिक बालों पे ये पहुंचना शुरू हो जाएगा तो इसमें क्या होगा कि पूरी फसल आपकी बालियों पे ये लेढ़ा रोग लग जाएगा और लगने के बाद पूरा ग्रसित हो जाएगा। इसका आपको उपाय क्या करना है? उपाय में सबसे पहले यह करना आपको कि जब आपको ये रोग दिखना शुरू हो जाए तो तुरंत उस पौधे को जड़ से उखाड़ के कहीं बाहर जला दीजिए। ये आपको सावधानी करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो उसी पौधे के चलते सारे पौधे भी रोगग्रसित हो जाएंगे। आपको दवा का इस्तेमाल इसमें करना है। दवा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। पहला क्या है, कॉपर हाइड्रोक्लोराइड, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड आपको 50% डब्ल्यू पी आपको इस्तेमाल करना है 200 लीटर पानी में 300 ग्राम, ये आपको ध्यान रहे। और इसमें करना है कि बाली निकलने के पहले, ये नहीं कि बाली जब निकल जाए तभी इस्तेमाल करना है। आपको ये रोग अगर दिखने की संभावना आ रही है तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% इस डब्ल्यू जी आपको इस्तेमाल करना है 300 ग्राम बाली निकलने के पहले। और जब बाली आपकी निकल जा रही है तो निकलने के बाद आपको इस्तेमाल करना है प्रोपोकोनोजाल, ये इस्तेमाल करना है 300 सौ एम एल दो सौ लीटर पानी में। ये बाली निकलने के बाद का है और वो जो था वो बाली निकलने के पहले था। और उसके बाद आपको जो इस्तेमाल करना है पावर प्लांट फंगिसाइड और पावर प्लांट फंगोइड, इन दोनों दवा को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें आपको नीम का तेल मिलाना होगा। नीम का तेल मिला के आप इस्तेमाल करिए, ये जो रोग है तुरंत ख़त्म हो जाएगा। पावर प्लांट फंगिसाइड एक लीटर में दो ग्राम और नीम का तेल एक लीटर में एक एम एल, आप दोनों को मिला के स्प्रे कर दीजिए और उसके बाद रिजल्ट देखिए। और ये ध्यान रहे कि आपको एक सप्ताह बाद दोबारा फिर इसमें आपको स्प्रे करना है। दोबारा आप स्प्रे नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं अगर थोड़ा भी रोग ये रह जाएगा तो ये फिर से दोबारा रिपीट हो जाएगा। उसके बाद जो अगला जो रोग है नेक ब्लास्ट, गर्दन तोड़ रोग इसे कहते हैं। और इसमें आप देखेंगे कि जो बालियां होती है, बालियों को जो नीचे जो स्टेम होते हैं, बालियां से सटी हुई, वहीं पर ये बालियां झुक जाती है और झुक के ये गिरने लगती है। और गिरने की स्थिति में आप देखेंगे कि पूरी बालियां वो सूख जाती है। सूखने की पहचान क्या होती है इसकी, आप गौर से देखिए। सबसे पहले क्या होता है कि ये बालियाँ निकलने के बाद जो निचला हिस्सा होता है काले रंग के धब्बे बन जाते हैं, जिससे बालियाँ शुरू के ये टूटना शुरू होती है। और रोग के कारण इसमें जो होता है, जो दूध, जो कहते हैं कि ज़मीन से जो दूध हमारे बालियों में जो प्रवेश करने वाला जो पाइप होती है उसी के जाना बंद होता है। और जब वो बंद हो जाता है तो उसमें क्या होगा कि जो हमारे बालियाँ लगी रहेगी, सारे बालियाँ खोखला रहेगा, तो उसमें आपको पैदावार ग्रसित हो जाएगा।
तो मैंने आपको जितनी भी रोग का नाम बताया, सरल भाषा में बताया, और इस रोग को आप गौर करके दवाओं का इस्तेमाल करना आप शुरू करिएगा। जो मैं नेक ब्लास्ट की बात कर रहा था, इसमें कोई आपको फफूंदनाशक का छिड़काव करें, मीन्स आप इसमें जो मैं बता रहा था power plant fungicide, power plant fungicide का आप इसमें इस्तेमाल करिए। एक लीटर पानी में दो ग्राम फंगिसाइड। और उसके बाद मैंने आप लोगों को जितने रोग का नाम बताया और रोग के साथ जो मैंने आपको प्रोडक्ट के बारे में बताया कि इस प्रोडक्ट को आप इस्तेमाल करिए, तो मेरी बात को गौर से सुनिए। सारे छिड़काव में आपको स्टिकर ऐड करना है। स्टिकर ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है। बिना स्टिकर के आप दवा को स्प्रे न करिएगा। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अगर इस स्टिकर को आपको इस्तेमाल करना है, आपके पास पंद्रह लीटर का पंप है तो पंद्रह लीटर पंप में केमिकल दवा को अगर इस्तेमाल कर लें तो आपको ये डालना है दस एम एल। दस एम एल के हिसाब से आपको जितना लीटर पानी इस्तेमाल करना है आप उसमें इस्तेमाल करिए। 200 लीटर एक एकड़ में आप डालते हैं पानी के साथ दवा स्प्रे करते हैं तो 200 लीटर में आप 130 एम एल इस दवा को, स्टिकर को उसमें घोल दीजिए। घोलने के बाद दवा को आप स्प्रे कर दीजिए। उसके बाद बहुत से स्टिकर मार्केट में मिलते हैं, मार्केट से भी स्टिकर को लेके आप इस्तेमाल करिए। स्टिकर का होना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, ये जो मैंने आपको जानकारी दिया कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप शेयर करिए और इतना शेयर करिए कि जो धान की फसल में जो रोग लगते हैं और किसान जो परेशान होते हैं कि कौन सा रोग लगा है पते नहीं चलता है और उनकी पूरी फसल बर्बाद हो जाती है और खर्चे भी उनके बहुत तेज़ी से बढ़ जाते हैं। दोनों तरीके से परेशान होते हैं, एक तो खर्चे बढ़ जाते हैं और फसल से उनको आउटपुट नहीं मिलता है, इसलिए किसान बहुत परेशान होते हैं और इसी का then है कि किसान आत्महत्या करते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप शेयर करिए ताकि अधिक से अधिक किसान इसे देखें और देखने के बाद इस जो वीडियो मैंने दवा को बताया है अपने खेतों में इम्प्लीमेंट करें। दोस्तों मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट फिर ये कर रहे हैं कि आप RN Kushwaha YouTube channel को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब के साथ जो बेल आइकन पे है प्रेस करना ना भूलिए ताकि आने वाला जो वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। दोस्तों मिलते हैं न्यू टॉपिक पे न्यू वीडियो के साथ। नमस्कार।